मेरा नाम अखंड प्रताप है, ग्राम कस्बा पोस्ट दिलासिंह, जिला अयोध्या के रहने वाले हैं। पैसे की मांग कर चुके हैं जो कि नहीं मिला, असमर्थ है।
किस बात के लिए पैसे चाहिए?
ये MOUNT EVEREST जाने के लिए तो हमने केंद्र सरकार राज्य सरकार से 35 लाख रुपए 40 लाख रुपए मांग किया था, तो उसने देने से इनकार कर दिया। बहुजन समाज के हैं, दलित समाज के हैं, जो कि हम सोच रहे हैं हमारा समाज अयोध्या जिले के हैं। जिले भर में एक ही बंदा है जो MOUNT EVEREST मतलब क्लाइंब करना चाहता है।
आपको सहायता मिल नहीं रही है सरकार।
सहायता नहीं मिल रही है मैम।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. हमारा देश जो है भिन्नताओं का देश है और टैलेंट की तो इसमें भरमार है। कभी किसी गांव से एक छोटे से जाए तो कभी कुछ टैलेंट निकल कर आता है, तो कभी कुछ अलग टैलेंट। कुछ लोग मिमिक्री करते हैं तो को कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं उन्हें पूरी हिस्ट्री, जीके और जीएस की नॉलेज होती है, तो वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पहाड़ चढ़ जाते हैं। भिन्नताएं हैं और अलग अलग जो हैं वो योग्यताएं भी हैं देश में, लेकिन इन योग्यताओं को जब सामने आता है तो एक आवाज़ उठती है कि सरकार इन्हें सहारा दे ताकि ये अपनी योग्यताओं को और भी अच्छे से दिखा सके। हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं जो कि पहाड़ चढ़ते हैं और पर्वत चढ़ने में माहिर हैं, लेकिन कुछ आर्थिक कमी, आर्थिक पैसों की कमी के कारण जो है आगे की चढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। सरकार से गुहार लगा रहे हैं लेकिन सरकार नहीं सुन रही है। इनसे साफ तौर पर इन्हीं से बात करेंगे और इनकी कहानी जानने की कोशिश करेंगे। क्या कुछ कहना है आपका, बताइए अपने बारे में।
सबसे पहले मेरा नाम अखंड प्रताप है, ग्राम कस्बा पोस्ट दिलासिंह, जिला अयोध्या के रहने वाले हैं, जो कि हमने बेसिक कोर्स किया नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग उत्तरकाशी से। उसके बाद एडवांस से जो है एडवांस ट्रेनिंग किया हिमालयन पर्वतारोहण संस्थान, ये दार्जिलिंग में स्थित है। देखिए इस पे है, ये बेसिक का है, एक हिमालयन ये दार्जिलिंग का है, और एक बाली पास ट्रैक किया है। और केंद्र सरकार राज्य सरकार से दोनों मतलब पैसे की मांग कर चुके हैं जो कि नहीं मिला, असमर्थ है।
किस बात के लिए पैसे चाहिए?
ये MOUNT EVEREST जाने के लिए ये है लेटर जो है, मतलब हमने राज्य सरकार और केंद्र सरकार से मांगे हैं लेकिन कोई नहीं देता। जी
आपने पर्वत की चढ़ाई की है?
जी जी जी।
कब कब कितनी कितने की है बताइए।
15,800 फीट है चढ़ाई किया। उसके बाद जो है एडवांस ट्रेनिंग के दौरान 16,000 फीट है, 16,000 फीट यहाँ पर देखिए, ये 15,000 है, 15,800 फीट ये है, मतलब 16,000 फीट।
हाँ,
और एक बाली पास ट्रैक किया है हमने, ये 16,000 फीट है। और जो है हमने केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों से मांग किया है साथियों, तो सहायता देने से कोई नहीं आ रहा है सामने।
मतलब आप 16,200 फीट तक चढ़ाई कर चुके हैं, आगे की चढ़ाई के लिए आपको आर्थिक मदद चाहिए।
जी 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 जी, जो कि नहीं मिल रहा है। हमने केंद्र सरकार राज्य सरकार से दोनों मांग कर चुके हैं।
सरकार तो जो है वो लगातार बढ़ावा देती है, जो अगर टैलेंट दिखाया जाए तो बढ़ावा देती है और दावा करती है कि हम जो है युवाओं के साथ हैं।
हाँ, लेकिन नहीं दे रहे तो क्या करें इसमें, बात यह है ना, नहीं दे रहे। हमने केंद्र सरकार राज्य सरकार से दोनों मांग कर चुके हैं, लेकिन तब भी नहीं मिल रहा है। आपके सामने है सर, यार देखिए।
हाँ,
हाँ मैम, ये सामने है, पूरा प्रूफ है। और मेरा सर्टिफिकेट है ट्रेनिंग का, ये तीनों सर्टिफिकेट है हमारा।
जवाब आया आपके, आपने जो आवेदन दिए है उसके जवाब में कुछ आया है?
हाँ, निस्तारित कर देते हैं। डीएम के यहाँ आता है, डीएम के यहाँ से फॉरवर्ड कर देते हैं सीएम को, सीएम से मतलब जैसे प्रधानमंत्री जी को लिखा, राष्ट्रपति जी को लिखा, फिर दोबारा रिटर्न वो कुछ नहीं मिलता, मैं वापस आ जाता है।
वापस आ जाता है।
लेकिन तब भी उनको भेज दिया जाता है वहाँ पे, मतलब राष्ट्रपति जी को।
हाँ, तो क्या लगता है क्यों नहीं दे रहे हैं?
पता नहीं, इसके लिए हमें नहीं नॉलेज नहीं है, लेकिन हमने पूरा कोर्स किया, पूरा ट्रेनिंग पूरा झोंक दिया, बेसिक कोर्स किया, आप ही देख रहे हैं मैम।
कितना समय लगा ट्रेनिंग में?
ये एक महीने लगा मैम, एक महीने बेसिक कोर्स में लगा, एक महीने जो है एडवांस ट्रेनिंग के दौरान लगा।
हाँ।
इसमें जो है मतलब 10 दिन का ट्रेनिंग, ये बाली पास ट्रैक किया है ना जो, ये मतलब 10 दिन का था।
कहाँ से ट्रेनिंग किया आपने? क्या खर्चे कितने आए, कैसे किया आपने पूरा?
खर्चे इसमें बेसिक कोर्स में 20,000 आया, उसमें भी 20,000 आया इसमें पर्वतारोहण संस्थान में, और इसमें 18,000 खर्चा आया इसमें बाली पास ट्रैक में।
हाँ, कहाँ से किया आपने ये?
जी, ये हिमालयन उत्तरकाशी से, उत्तराखंड है, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, और ये दार्जिलिंग में स्थित है। हिमालयन पर्वतारोहण संस्थान ये दार्जिलिंग में स्थित है, और एक उत्तराखंड में ये बाली पास ट्रैक है। हमने यहाँ पे चढ़ाई कर चुके हैं मैम।
चढ़ाई करने के लिए जो है वो किस तरीके से, कितने खर्चे आ जाते हैं उसमें, और क्या चढ़ाई करने के दौरान क्या कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है?
जैसे चढ़ाई करते वक्त मौत से खेलना पड़ता है भाई। जैसे हम चढ़ते हैं तो थोड़ा सा चूक हो जाए तो बाद में मर जाता है, और जैसे जैसे हाइट पे जाते हैं वैसे वैसे एकदम ऑक्सीजन लेवल भी कम होता जाता है। जी मैम।
तो उसके साथ मतलब कुछ चीज़ें होती होंगी लेके जाने के लिए?
हाँ, खाना पीना मतलब टेंट भी रहता है इसमें मतलब चढ़ाई करते करते जाते हैं, वो जूता क्रैम्पोन और सब रहता है। इसमें ट्रेनिंग करना पड़ता है, रेपलिंग होता है, और उसके रॉक क्लाइंबिंग होता है, ऐसा ऐसा होता है।
ऑक्सीजन के लिए क्या करते हैं?
ऑक्सीजन के लिए जैसे कम हाइट पे गए थे, 16,000 फीट पे गए थे, तो उतना अवेलेबल रहता है ऑक्सीजन। हाँ मैम,
उसके ऊपर जाना हुआ तो?
उसके ऊपर जाना हो तो इसके लिए MOUNT EVEREST चढ़ना है हमें, जो कि केंद्र सरकार राज्य सरकार नहीं दे रही मैम।
तो क्या MOUNT EVEREST चढ़ने के लिए सिर्फ आपको पैसे की ज़रूरत पड़ रही है या और भी कुछ चीज़ें हैं जिसके कारण जो बाधा बन रहा है?
जी मैम, पैसे की ज़रूरत पड़ रही है मैम।
हाँ, जाने के लिए वहाँ पे कुछ कैटेगरी है जी, ये जा सकता है ये नहीं जा सकता?
जी मैम। नहीं मैम, जैसे पैसा हो ना तो कुछ भी कर सकता है मैं आदमी। तो हमने केंद्र सरकार राज्य सरकार से 35 लाख रुपए 40 लाख रुपए मांग किया था, तो उसने देने से इनकार कर दिया।
इतने पैसे लग जाएंगे वहाँ जाने के लिए?
जी जी मैम, जी मैम, इतने पैसे।
इतने पैसे कैसे खर्चाएंगे, थोड़ा उसका कैलकुलेट करके बताइए, कहाँ लग जाएंगे,
जी मैम, जैसे जैसे नेपाल सरकार लेता है, उसके बाद जहाज़ का खर्चा, उसके बाद खाना का खर्चा, उसके बाद खच्चर का खर्चा पूरा आता है, तो उसमें 40 लाख 35 लाख
कहाँ कहाँ कितने कितने लग जाते हैं बताइए। नेपाल सरकार में क्या क्यों देना है और कितने देने होते हैं, क्या प्रक्रिया होती है,
नेपाल सरकार पहले लेती है, मतलब केंद्र सरकार
कितने तक लेती है?
35 से 40 लाख रुपए, 35 से 40 लाख रुपए लेती है। और जो है नेपाल, हाँ हाँ, नेपाल सरकार लेती है तभी चढ़ाई करने देता है, परमिशन लेना पड़ता है ना।
नेपाल सरकार ही ले लेती है इतना? अच्छा, तो उसके बाद सारी सुविधाएं वही देते हैं?
हाँ, तभी उसका सारी सारी सुविधाएं नेपाल गवर्नमेंट देती है।
अच्छा, तो आप जो ये पैसे की मांग कर रहे हैं वो आपको क्या आपके खाते में चाहिए या डायरेक्ट वहाँ भेज दें?
नहीं, डायरेक्ट एजेंसी को भेजते हैं, हमें नहीं चाहिए।
हाँ,
हमें एक बहुजन समाज के हैं, दलित समाज के हैं, जो कि हम सोच रहे हैं हमारा समाज बढ़े, MOUNT EVEREST के मतलब उसके बारे में जानकारी जाने, ठीक है। और मतलब सभी हिंदुस्तानियों से मेरा अनुरोध है कि मतलब सभी सभी जितने माउंटेनियर हैं उनको जितने भी आवेदन करें कोई भी सरकार से, उसको मुआवजा मिले, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों दे भाई।
आपने बहुजन कहा तो हमारे जहन में एक सवाल आया, क्या आपका कोई साथी जो उचले तबके से आता हो या उचले वर्ग से हो, उसने ये सेम कोर्स किया हो, उसको सहायता मिल गई हो कुछ ऐसा?
जी जी। हाँ मैम, कुछ लोग तो दे देते हैं, कुछ लोग को नहीं देते हैं। जैसे हम अयोध्या ज़िले के हैं, अयोध्या ज़िले में प्रथम हम एवरेस्टर हैं, जो कि मतलब ज़िले भर में एक ही बंदा है जो MOUNT EVEREST का मतलब क्लाइंब करना चाहता है, और कोई नहीं माउंटेनियर में।
हाँ हाँ, और आपको सहायता मिल नहीं रही है सरकार से?
जी मैम, सहायता सहायता नहीं मिल रही है मैम।
क्यों आप बहुजन समाज से जो है SC ST और OBC के से आते हैं, इस वजह से किया जा रहा है या आपका कोई प्रशिक्षण या कुछ बाधा बन रहा है?
देखिए मैम, हमने तो प्रशिक्षण किया, हम तो राज्य सरकार को केंद्र सरकार को लेटर भेजे हैं, अब पता नहीं ना जाने क्यों कैसे नहीं दे रहे।
आपने उसके साथ सर्टिफिकेट भी भेजे होंगे?
जी जी मैम, सर्टिफिकेट, आधार कार्ड और इसका भी फोटोकॉपी पूरा लगा के भेज दिए हैं।
हाँ
और ट्रेनिंग के दौरान जितना वीडियो है ना, मतलब जितना फोटो है, जितना हमने क्लाइंब किया है वहाँ पे मतलब भेज चुके हैं राज्य सरकार को, केंद्र सरकार सबको मैम।
हाँ, सब भेजा। हाँ, तो ये जो है ये इनकी कहानी है।
हाँ।
ये बहुजन समाज से आते हैं जो कि SC ST को कहा जाता है। SC ST सबसे बड़ी समस्या यही है कि जब आप किसी सहायता के लिए जाएंगे पुलिसकर्मी के पास, DM के पास, सरकार के पास, तो सबसे बड़ी समस्या इनके पास यही आती है, एक जातिवाद की समस्या आ जाती है। इन्हें जानबूझकर पीछे किया जाता है। अगर किसी में टैलेंट है भी तो उन्हें बाहर नहीं आने दिया जाता है, उन्हें रोकने की कोशिश की जाती है। वहीं अगर कोई उचले तबके से आता हो, ब्राह्मण समाज, राजपूत और भी जो तमाम जो जातियां हैं वो आए, तो उन्हें बढ़ावा दिया जाता है, उन्हें आगे जाने के लिए जो है सहारा दिया जाता है और इन्हें रोका जाता है। क्या ऐसा कुछ होता है? आपने फेस महसूस किया है?
जी मैम, होता है, हमारे ख्याल से तो नहीं मिल रहा है तो होता होगा।
हाँ, आपने महसूस किया है पर्सनल लेवल पे?
हाँ मैम। पर जैसे मतलब जैसे हम दलित समाज के आते हैं तो जैसे हम एक माउंटेनियर हैं तो राज्य सरकार को, केंद्र सरकार को पैसे।
अच्छा, गांव में जो है वहाँ भी बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती है, दिक्कत होने लगती है कि ये जो अब आप जैसे बता रहे हैं गांव में पहले इंसान हैं जो MOUNT EVEREST चढ़ने की इच्छा रखते हैं, तो आपके यहाँ जो बड़े समाज वाले लोग हैं, बड़े तबके वाले लोग हैं जो अपर कास्ट के हैं, उन्होंने आपके साथ कुछ कभी दिक्कत हुई हो, उन्होंने कुछ बोला हो, कहा हो?
जी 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 मैम, हमने जो है हमारे क्षेत्र के मतलब गोसाई विधानसभा लगता है, तो हमने विधायक से भी कहा था कि मतलब हमें आर्थिक सहायता मुआवजा दिला दीजिए, उसने कोई कुछ नहीं सुना, उसने नकार दिया।
सुना ही नहीं।
वो नकार दिया, कहे कि बहुत से सर्टिफिकेट है हमारे पास, जो है आते जाते हैं रहते हैं, वो नहीं मिलेगा भाई, ऐसा ऐसे ऐसा ऐसा बोला भाई।
तो साफ तौर पर आपने सुना कैसे जो है ग्राम पंचायत और समाज में भी जो है इनको वो उस तरीके की इज्जत नहीं दी जाती है जिस तरीके से हर कोई जो है हकदार है। संविधान ने अधिकार दिया है कि सबको इस बराबरी का अधिकार है, सबको सम्मान का अधिकार है, लेकिन जो है आप निचले स्तर से उपले स्तर तक चले जाएं, ग्राम पंचायत से लेकर जो है सीएम तक चले जाएं, हर जगह जो है इनके साथ दोहरा व्यवहार किया जाता है। इन्हें हमेशा दबाने की कोशिश की जाती है, इन्हें अपने हक अधिकार के लिए हमेशा लड़ने पड़ते हैं और लड़कर जो है अधिकार लेना पड़ता है। आपने कहानी सुनी कि कैसे इनके पास सर्टिफिकेट है, ये जो है 16,000 फीट तक की चढ़ाई कर चुके हैं, उसके आगे की चढ़ाई जो करनी है उसके लिए इन्हें पैसे की ज़रूरत है और वो 30-35 लाख रुपए की ज़रूरत होगी, जो कि इनके लिए जुटा पाना मुश्किल है, नामुमकिन सा है। तो इसलिए ये सरकार से मदद चाहते हैं, वो भी ये अपने अकाउंट में नहीं, डायरेक्ट जो है नेपाल सरकार के पास भेज दे, ताकि वो जो है सुरक्षा है, वो जो सुविधाएं हैं, जो एवरेस्ट चलने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो मुहैया कराए, क्योंकि उनके बगैर ऑक्सीजन लेके जाना पड़ता है, ऑक्सीजन के बगैर आप MOUNT EVEREST नहीं चढ़ सकते। इन चीज़ों के लिए सरकार को व्यवस्था करनी होती है। उन चीज़ों के लिए जो है इनकी मांग है, अपने लिए नहीं है। और ये अपने समाज का, अपने जो है गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, उसके लिए इनकी कुछ गुजारिश है सरकार से, उसके लिए ये मांग कर रहे हैं। और सरकार जो है लगातार इनके आवेदन को बार बार रिजेक्ट कर देते हैं, वापस कर देते हैं। कोई इस पर जो है सरकार की पहल होती हुई नहीं दिखाई दे रही है। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया, अपनी राय ज़रूर बताइएगा। हमें कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। कैमरामैन हरिंदर के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.